आज हम बनाने वाले हैं अंडा मेथी मलाई अंडे की एक क्रीमी और डिलिशेश डिस खाने के बाद आप बाकी सारी डिसे भूल जाएंगे तो आप इसे जरूर ट्राइ करें अंडा मेथी मलाई बनाने के लिए सबसे पहले एक कड़ाई को मीडियम हीट पे रखेंगे और उसमें तीन से चार टेबल स्पून तेल डालेंगे जब तेल गरम हो जाए तो उसमें 200 ग्राम प्याज और दो हरी मिर्ज का पेश्ट डालेंगे दो से तीन मिनट भूनने के बाद अब इसमें वन टेबल स्पून अद्रक लैसून का पेश्ट डालेंगे अब इसे एक से दो मिनट तक और भून लेंगे फिर इसमें तीन टेबल स्पून बीट किया हुआ दही डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें दस से बारब पिसे हुए काजू डालेंगे और अच्छे से मिक्स करके तीन से चार मिनट तक पकाएंगे अब देख सकते हैं कि पेश्ट तेल चोरने लगा है अब इसमें वन टीस्पून जीरा पाउडर वन फोर्थ टीस्पून ब्लाक पेपर पाउडर डालेंगे अब इसमें हाफ टीस्पून गरम मसाला डालेंगे जब मसाला साइड से तेल छोड़ दे और इखटा हो जाए तब उसमें हाफ कप पानी डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे वन टीस्पून नमक डालेंगे एक से दो मिनाट तक पका लेंगे और फिर उसमें डेल टेबल स्पून कसूरी मेथी डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोरी देर बाद इसमें बीच से कटे हुए चार बॉयल्ड एक डालेंगे हलके हाथों से अंडे को मसाले में मिक्स कर देंगे फिर ढखके दो से तीन मिनाट तक पकाएंगे गैस को बंद कर देंगे और इसमें दो टेबल स्पून फ्रेश क्रीम डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्रीमी और डिलीसियस अंडा मेथी मलाई रेडी है इसे इंजॉय करें नान रोटिया राइस के साथ आप इसे जरूर ट्राई करें और कॉमेंट सेक्षन में शेयर करें अपने एक्स्पिरियेंसेस